दोस्तों, हमारे बैचिंग प्लांट पे जो सीमेंट फीडिंग पंप है उसमें एक प्रॉब्लम आई है कि वो सीमेंट स्पीड से नहीं चढ़ा रहा है। तो हमने उसका स्क्रू के सामने का एक बॉक्स का जो पार्ट है वो खोल दिया है और इसका जो है बैरिंग के ऊपर के ये हिस्से भी खोल दिया है, क्योंकि हमें स्क्रू चेक करना है। वो घूम सही रहा है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बैरिंग सब सही है, लेकिन फिर भी नहीं चढ़ा रहा है। तो हमें ये बॉक्स खोल के देखना पड़ेगा कि सीमेंट वो स्पीड से क्यों नहीं चढ़ा पा रहा है। तो जैसे उसमें बैग खोला जाता है तो वो कुछ टाइम ले लेता है, नहीं तो वैसे तो बैग खोलते खोलते वो ऊपर सेलों में चढ़ा देता था सीमेंट, लेकिन अभी इसमें दिक्कत आ गई। तो हमने सारे ये बेल्ट वेल्ट इसकी सब उतार दी है। तो हमें स्क्रू चेक करना है अच्छी तरीके से कि स्क्रू में क्या दिक्कत आ गई है। तो ये बॉक्स हम इसमें से रिमूव कर लेते हैं, जिससे कि हमें इसका जो स्क्रू है वो सही दिखाई दे। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसकी कई लेयर जो है वो एकदम घिस गई है, कट गई, इसलिए ये स्पीड से सीमेंट को नहीं चढ़ा पा रहा है। तो अब इसको स्क्रू को हमें निकालना पड़ेगा। इसमें स्पायरल होते हैं, वो घिस गए हैं, तो पत्ती होती है इस स्पायरल के हिसाब से उसमें लगी हुई, वो घिस गई है, तो उसको हमें निकालना पड़ेगा। तो देखना पड़ेगा कि क्या हम इसको अभी इसको इसमें थोड़ी सी कमी है या ज़्यादा कमी है, तो उस हिसाब से हम इसको देखेंगे, रिपेयर करा के फिर इसमें डालेंगे या फिर इसमें दूसरा लगाएंगे, क्योंकि हमारे पास में एक स्पेयर में है। क्योंकि ये प्रॉब्लम आ जाती है कुछ टाइम के बाद में, जब ये घिस जाता है तो हमें ये चेंज कराना पड़ता है और दूसरे को फिर हम रिपेयर करा के रख लेते हैं। तो इस तरीके से ये पुल्ली भी हम इसकी निकाल लेते हैं। तो इसमें दो पंप यहाँ पे रहते हैं फीडिंग पंप में, एक ब्लोअर में लगा रहता है जो 50 एचपी का होता है, और एक ये सीमेंट को चढ़ाने वाला जो यहाँ तक बॉक्स तक भेजता है सीमेंट को होपर में से, वो 30 एचपी का मोटर होता है। तो इस तरह से दो मोटर यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं और इसमें ये बैरिंग लगे रहते हैं। इसमें बैरिंग के नीचे जो ये हम अभी जो लॉक खोल रहे हैं, ये लॉक होता है स्लीव का, ये बैरिंग स्लीव के ऊपर लगते हैं। 75 एम एम की ये शाफ्ट है और इसमें जो स्लीव होता है वो हम अपने ब्रैकेट के हिसाब से जहाँ पे भी ये इस टाइप के बैरिंग होते हैं कि इनको हम शाफ्ट पे कहीं भी टाइट कर सकते हैं, इस तरह के बैरिंग होते हैं क्योंकि ये स्लीव पर टाइट होते हैं। तो इस तरीके से ये बैरिंग हम शाफ्ट पे जहाँ चाहे वहाँ पे टाइट कर सकते हैं। तो अभी हम इसको रिमूव करेंगे क्योंकि हमें इसको स्क्रू को हटाना है, तो इसको बैरिंग को भी हमें बाहर निकालना पड़ेगा। तो अभी अगर जैसे हमें अभी तो हम ब्रैकेट हटा रहे हैं, तो लेकिन ये स्लीव पे से थोड़ा सा एक एम एम अगर बैरिंग को हम हटा देते हैं तो ये आसानी से फिर ये निकल जाता है। तो इस तरह से ये लॉक रहते हैं स्लीव के ऊपर। और हमें इसमें से ग्लैंड हटा देनी है, जो गैलन डोरी हम इसमें लगाते हैं वो हटा देनी है। और इसके अंदर एक सील भी रहती है जो पिछहत्तर सौ और उसका एक जो थिकनेस है वो तेरह एम एम रहती है यहाँ पे। तो पिछहत्तर एम एम इसकी आईडी रहती है और सौ एम एम उसकी ओडी रहती है सील की, और तेरह एम एम उसकी थिकनेस रहती है।
तो इस तरीके से अब जैसे ही हम स्क्रू को रिमूव करेंगे यहाँ से तो हमें उसके सारे स्पायरल क्लियर दिख जाएंगे कि उसमें कितनी प्रॉब्लम है। तो ऐसे ही इसका जो लॉक नट होता है यहाँ पे इस तरीके से खोल करके और फिर आसानी से बैरिंग को इससे हटाया जा सकेगा। और ये बाईस दो सौ सोलह नंबर का बैरिंग यहाँ पे लगा रहता है। तो वैसे तो ये bearing self alignment bearing bearing होते हैं, तो थोड़ा अगर इधर उधर टेढ़ा भी रहता है तो ये चल जाते हैं, तो इसमें ये जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। और ये इसका स्लीव रहता है जिसके ऊपर ये टाइट होते हैं, तो स्लीव में एक कट रहता है। तो इस तरीके से उसमें जब बैरिंग को हम उस पर टाइट करते हैं तो बैरिंग में भी ये, ये टेपर टाइप रहता है, एक तरफ से इसकी थिकनेस ज़्यादा रहती है स्लीव की और थ्रेड की तरफ से इसकी थिकनेस कम रहती है। तो जैसे जैसे थ्रेड पे हम लॉक टाइट करते हैं, उसका चकनट टाइट करते हैं, तो वो बैरिंग को मोटे वाले हिस्से की तरफ धकेलता है और तब जाके बैरिंग इस पर टाइट होता है। तो अभी हम इसको खींच लेंगे स्क्रू को यहाँ से और फिर देखते हैं कि इस कितने स्पायरल इसके ख़राब हुए हैं, यानी कितनी लेयर इसकी ख़राब हुई है। इस तरीके से ये राउंड टाइप जो बनी रहती है, तो इसमें अभी तीन स्पायरल इसके ख़राब हुए हैं लगभग, तो बाकी के तीन इसके सही है यहाँ पे, और ये चौथा भी थोड़ा घिसा गया, घिस गया है। तो अभी हम इसको चेंज कर दें क्योंकि हमारे पास में अभी दूसरा रखा हुआ है, तो इसीलिए ये सीमेंट को कम चढ़ा रहा था क्योंकि इसके कुछ हिस्सा घिस गया है इसका। पूरा अभी ख़राब नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी हमारे पास में अवेलेबल है तो हम दूसरा इसमें लगा देंगे क्योंकि सीमेंट को चढ़ाने की स्पीड बहुत कम हो गई है। तो अभी ये हमारे पास में रखा हुआ है जो हमने पहले ख़राब हुआ था, इसको हमने रिपेयर कराया था और ये आठ हज़ार रुपये लगा के हमारा ये इसमें स्पायरल तैयार किया गया था। तो ये इसके ब्रैकेट हैं जहाँ पे बैरिंग लगे रहते हैं, दो बैरिंग यहाँ पे साफ्ट में रहते हैं इसमें। तो इस तरीके का स्लीव रहता है, हम आपको इसका लॉक खोल के दिखाते हैं। इस तरीके से ये चकनट को इसके लॉक करने के लिए होता है और ये कट रहता है इसमें। और जैसे जैसे हम इसको टाइट करते जाते हैं और बैरिंग को ये धक्का देता जाता है तो इसका मोटा हिस्सा बैरिंग के नीचे आता जाता है, तो और ये साफ्ट को बिल्कुल एकदम पकड़ लेता है। तो इस तरीके से इसका ये बैरिंग फिट किया जाता है और दोनों बैरिंग ऐसे ही होते हैं, साफ्ट पर ये दोनों स्लीव वाले ही बैरिंग लगे हुए होते हैं। और इस तरीके से ये इसके अंदर हम पुराना वाला भी आपको दिखा देते हैं एक स्लीव, ये ये इस तरीके से चढ़े रहते हैं और इसका एक हिस्सा पतला और एक हिस्सा इसका मोटा रहता है और ये इसीलिए ये टेपर में दिखाई देता है। तो पिचहत्तर एम एम की हमारी साफ्ट है और ये बैरिंग का जो नीचे का डाया है, इसका जो अंदर आईडी है इसकी वो लगभग अस्सी एम एम है।
तो ये आपने देखा कि इस तरह से ये स्लीव में बैरिंग फंसता है और साफ्ट पे हम इसको कहीं भी लगा सकते हैं, इस तरह के बैरिंग होते हैं। तो अब हाँ, इसमें ये सील रहती है यहाँ पे जो पिछहत्तर सौ तेरह इसका ये डायमेंशन है, सौ एम एम इसकी बाहर की आईडी है जहाँ पे स्लीव यहाँ पे लगती है और तेरह एम एम थिकनेस है। और अब हम इसको जो मेन हाउसिंग है इसकी, इसको बिल्कुल साफ़ कर देंगे क्योंकि हमें स्क्रू इसमें दूसरा लगाना है। और इसको बिल्कुल एकदम साफ़ करने के बाद में फिर हम इसमें स्क्रू लगाएंगे। तो ये साफ्ट की तरफ से यहाँ से घुसाया जाएगा इसमें और स्क्रू इसके अंदर घूमता है और ऊपर होपर में से इसमें सीमेंट आता है। तो अभी थोड़ा सा ग्रीस लगा के इस पर इसको हम इसमें फ़िट करेंगे जिससे कि आसानी से इस पर स्लीव भी चढ़ जाए और ये सील भी हम इसमें लगा सकें। तो अभी ये इसमें इस तरह से अंदर, और ये दोस्तों हम ये भी बताना चाहेंगे इसके स्पायरल दूसरी तरफ के भी हो जाते हैं। तो अगर इसमें स्पायरल ये हमारा पहले स्क्रू में किसी और तरीके से दूसरी साइड में है, इसमें दूसरी साइड में आ गया, तो उसमें उस कंडीशन में हम क्या ये चेक करके अच्छी तरीके से कि सीमेंट किस तरफ ये बाहर निकालेगा, तो उसी हिसाब से मोटर के कनेक्शन रखते हैं। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है, इन केस अगर आपके साथ ऐसा हो जाए कि पहले वाले का स्पायरल दूसरी तरफ को है और आपने जो दूसरा लगाया है, मंगाया है, तो उसका स्पायरल दूसरी तरफ को है, तो उस कंडीशन में हम मोटर के कनेक्शन को चेंज करके इसमें इसको यूज़ कर लेते हैं। तो कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है। तो अब बैरिंग के जो बैरिंग का जो ब्रैकेट है इसमें ऊपर नीचे एकदम ग्रीस लगा देंगे और अच्छी तरीके से, और फिर इसमें यहाँ पे इसकी पुल्ली भी लगा देंगे और इसमें गैलन डोरी लगा के अच्छी तरीके से फिट कर देंगे और तब जाके इसकी हम चेकिंग करेंगे। तो इस तरीके से स्क्रू लग गया है। अब इसका बॉक्स लगाने के लिए यहाँ पे हम इसको पैकिंग की जगह पे हमारे पास में जो सिलिकॉन है वो हम अच्छी तरह लगाकर इसके नट बोल्ट टाइट करेंगे। ये बॉक्स हो गया और इस बॉक्स में दो तरफ से पाइप और जुड़ते हैं। ये तो इसकी मेन हाउसिंग सीमेंट वाली हो गई, ये एयर वाली हो गई यहाँ पे, तो ये एयर वाली हो गई, ये भी जोड़ देंगे क्योंकि ब्लोअर की एयर जो है वो बॉक्स में इसी से आती है। और यहाँ पे ये इसकी आउटपुट हो गई। ये जो रेड्यूसर टाइप इसमें जो लगा रहता है यहाँ पे, तो ये इसकी मेन आउटपुट है जहाँ से सेलो में सीमेंट जाता है। अब इसको हम बिल्कुल जोड़ के एकदम पैक कर देंगे। अब ये हमारा काम कंप्लीट हो गया है और अब हम इसको चला कर देख लेंगे और इसमें सीमेंट काटना शुरू करेंगे। तो बेल्ट वेल्ट हमने रेडी कर दी है, अब इसको चला कर देखते हैं।